मुझाआ गल dann यें लेकिस ने दिए ऐसे आइल्स स्पीगुण वीडियो एल्स स्पीकिंग मॉड्यूल आज हम इस वीडियो में आयल्स के स्पीकिंग मॉड्यूल के उपर बात करेंगे चुक borders में इंग्लिश के नेटिव स्पीकर नहीं हैं इसलिए हमें English की speaking में कुछ problem आती है, एक वज़ाई ये है, दूसरी वज़ाई ये है, जब हम किसी examiner के सामने जाते हैं, तो हमें उसमें problem ये आती है, कि हम confuse हो जाते हैं, जिस वज़ाई से हम अपने bands lose करते थे, हम confuse क्यों होते हैं, हम confuse इसलिए हो जाते हैं, क्योंकि जब examiner क सामने हमें बात करना होती है, या तो हमारे पास required vocabulary ये words नहीं होते, या हमें proper grammatical structures नहीं पता होते, या हम उस topic के उपर बोल नहीं सकते, उसके उपर हमारे पस information नहीं होती, तो हम confuse हो जाते हैं, जब आपके पास appropriate words नहीं होते, vocabulary नहीं होती, sentence structure नहीं होता, grammar नहीं आती, या खास topic के उपर आपके पास information नहीं होती तो आप confused होते हैं, इसका कोई solution होना चाहिए, solution है, solution number one, आप IELTS के तीनों parts के लिए, part one आपका introduction और आप से related questions, part two आपका cue card और part three यानि cue card से related questions, इन सब के लिए हमारी website के उपर बहुत सारे formats पढ़े हैं, लिखे हुए, आप उनको कीजिए और उनको क्रैम कर लीजिए, उनको क्रैम करने के बाद आप खुद से practice शुरू कीजिए, और उसके बाद आप इस वीडियो के साथ हमारे phone numbers मौजूद हैं, हमारी email मौजूद है, आप हमारे WhatsApp के उपर अपनी चार मिनिट की एक recording कीजिए, speaking के cue card की, और हमारे WhatsApp के उसमें खुबियां क्या हैं, खामियां क्या हैं, और आप इसको किस तरह से cover up कर सकते हैं, लेकिन मेरे tip ये है, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया, कि IELTS के writing module में आप से आपका examiner क्या चाहता है, आपका examiner क्या चाहता है, आप उसको address कर दीजिए, आपके अच्छे नमबर टू, आपका lexical resource कैसा है, यानि आपने किस तरह के words, यानि vocabulary इस्तमाल की, नमबर त्री, आपकी गुफ्तगु में cohesion है, नमबर फॉर, आपकी grammatical range और accuracy है, और लास्ली, आपका pronunciation कैसा है, आपके pronunciation की mistakes तो नहीं है, अगर आप ये सारी चीज़ों को address कर दें, तो examiner आपको अच्छे bands, यानि 8.5 भी दे सकता है, मेरी suggestion यह है, नमबर फन, जब आपका examiner आपसे सवाल पूछे, तो लाजमी है आपके लिए, कि आप उसको lengthy answer दें, यानि जब तक आपका examiner आपसे अगला सवाल नहीं पूछे, आप अपने previous answer को जारी रखिए, और वो रही हों, because the test is about your speaking ability, and the test IELTS, International English Language Testing System, यानि आपकी English Language की proficiency के उपर है, तो किसी भी शक्स की English Language की proficiency कैसे चकी जा सकती है, मेरा ख्याल है, यानि कोई भी शक्स कितने अच्छे words यूज करता है, कितने अच्छी grammar यूज करता है, और क्या बोलते हुए वो पॉजिस तो नहीं ल उसके उपर आपको bands मिल जाते हैं, उसके उपर आपकी जो English Language की proficiency है, वो चेक हो जाती है, अब इन सारी चीजों को आपने speaking test में address कर देना है, इसका सबसे असान तरीका जैसे मैंने पहले ही अर्स किया, कि मेरे लिखे हुए modules को, answers को आप cram कर लीजे, याद कर लीजे, उनक को बताएंगे कि कि या आपकी speaking में खामिया हैं, आप उनको दुरस कीजिए, और फर्दर भी जो आपको required होगा, आपकी speaking को improve करने के लिए वो भी आपके साथ share करेंगे, हमारे phone numbers इस tape के साथ मौजूद है, हमारी website का address, facebook page का address मौजूद है, और इसके इलावा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, तो आप इसको share कीजिए, like कीजिए, और हमारे YouTube चैनल को subscribe कीजिए, हम इस तरह की बहुत सरी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे, आपका बहुत बहुत शक्रिया.